So hey guys welcome back to channel. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब सेफ हो गए। ये वीडियो थोड़ी लेट आ रही है बट अच्छे कंटेंट के लिए डेफिनेटली थोड़ा ज़्यादा टाइम हमें इन्वेस्ट करना पड़ता है। एंड आज हम लेके आए आपके लिए the chapter the structure of atom chemistry का 20 मिनट Revision सीरीज का ये सेकंड चैप्टर है। आई होप कि आपको ये सीरीज पसंद आ रही हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात गाइस कि Unacademy पे यहाँ पे स्पेशल वीक चल रहा है आपका, स्पेशल डिस्काउंट वीक कह सकते हो आप इसको, जिसमें आपको बहुत सारे डिस्काउंट देखने को मिलते हैं प्लस एंड Iconic subscription पे। 10 से 17 नवंबर के बीच में आपको डिस्काउंट मिलेगा, तो जाओ जल्दी से Iconic या फिर प्लस subscription अगर आप अपने ड्रॉप कर रहे हो 22 या फिर 23 के लिए आप खरीदना चाहते हो तो उसका आप subscription खरीद सकते हो, क्योंकि इससे अच्छा मौका सबसे ज़्यादा डिस्काउंट्स के साथ और कहीं नहीं मिलेगा आपको। सो ये जो डिस्काउंट आप इसको अवेल कर सकते हो। और इफ आप Iconic या प्लस subscription खरीद रहे हो तो आप English World का कोड यूज़ कर सकते हो, और ये कोड अगर आप यूज़ करते हो तो आपको पता है कि आपको 10% ऑफ तक के बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस समय डिस्काउंट्स के साथ और अच्छा बेनिफिट, इससे ज़्यादा अच्छा और क्या हो सकता है, ठीक है। उन सभी अनअकैडमीज को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा जिन्होंने अच्छा स्कोर किया इस बार Unacademy के प्लेटफॉर्म से पढ़कर। सो आप भी अपना नेक्स्ट स्टेप Unacademy को ज्वाइन करके ले सकते हो इफ आप एक्सेल करना चाहते हो अपनी NEET की प्रिपरेशन को। सो गाइस, बहुत सारे बैचेस 22 के लिए स्टार्ट होने वाले हैं, जैसे droppers to toppers as well as आपको NEET dream team 2.0 देखने को मिलेगा। तो जितनी बैचेस हैं ये फिर ड्रॉपर्स के लिए हैं। सो अगर आप 22 की तैयारी कर रहे हो तो आप इन सब पे भी जाके एनरोल हो सकते हो। इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में English World कोड यूज कर देना, 10% ऑफ देखने को मिलेगा। Without any further ado guys, let's begin the video. So सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कुछ फंडामेंटल पार्टिकल्स की। इसकी जब आप ये चैप्टर स्टार्ट कर रहे हो तो आपको डेफिनेटली फंडामेंटल पार्टिकल्स के बारे में इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए कि उसकी क्या क्या वैल्यूज होती हैं, ठीक है। सबसे पहले जैसे कि हमें पता है कि भाई इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है, तीन हमारे फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं। तो इलेक्ट्रॉन का भाई चार्ज क्या होता है सबको पता है, minus one point six into ten to power minus nineteen coulomb. Similarly अगर प्रोटॉन की बात करूँ तो वो प्लस में चला जाता है, देखो यहाँ ये रहा प्लस, यहाँ ये रहा माइनस, ये जनरल चीज़ है, आई होप कि आपको पता होगी। और न्यूट्रॉन में कोई प्लस मतलब न्यूट्रल चार्ज होता है तो बिल्कुल जीरो होता है, कोई मतलब नहीं है उसका। मास इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप याद कर सकते हो कि जितनी वैल्यूज मैंने यहाँ पे दे रखी है तो आप इनको यहाँ पे याद कर सकते हो। इलेक्ट्रॉन का तो हमें मास जनरली पता होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस में हमें इलेक्ट्रॉन का मास पता होना चाहिए, जैसे nine point one into ten power minus thirty one K G. यहाँ हमें ए एम यू भी दे रखा है, तो ए एम यू भी आप इसको लर्न कर सकते हो। बस ये पूरा लर्न वाले, लर्न वाली चीज़ है, तो इसको मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप इसको लर्न कर लो चैप्टर शुरू करने से पहले। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं एटॉमिक मॉडल्स की, कि भाई कैसे कैसे यहाँ पे एटम्स के मॉडल्स दिए गए उसको डिस्क्राइब करने के लिए कि अंदर से एटम कैसा है। तो सबसे पहला जो मॉडल आता है वो आता है थॉम्सन मॉडल। आई होप कि आपने इसके बारे में पढ़ा हो। सो थॉम्सन जी कहते हैं कि जितना भी मास है एक एटम का वो ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूटेड है एटम में, है ना। पूरा जो मास है वो एक जगह पे नहीं है, वो पूरा एक एटम के अंदर वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है कि the mass of the atom is assumed to be uniformly, है ना, बिल्कुल यूनिफॉर्म तरीके से पूरे एटम में उसका मास अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। और आपने थॉम्सन प्लम पुडिंग मॉडल भी देखा होगा, इसमें बताया था उन्हें कि बीच में जो बीज होते हैं किसी भी वाटरमेलन के, तो वो जो बीज होते हैं वो इलेक्ट्रॉन की तरह काम करते हैं और बाकी जो रेड वाला पोर्शन होता है वो प्रोटॉन और जो पॉजिटिव चार्ज है वो उसकी तरह काम करता है। तो ये पूरा थॉम्सन का प्लम पुडिंग मॉडल है।
इसको भी आप जाके चेकआउट कर सकते हो। बट इसमें मेन चीज़ यही थी कि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है मास हर जगह पे। अब हम बात करने वाले रदरफोर्ड मॉडल Of Atom की, है ना। इसमें क्या होता है आपको पता है, रदरफोर्ड ने क्या किया था, गोल्ड फॉइल ली थी, उस पर अल्फा पार्टिकल्स को मारा था और उसने फिर क्या करा था कि उससे देखा कि भाई गोल्ड फॉइल में जो अल्फा पार्टिकल्स वो जो मार रहा है, मतलब प्रोजेक्ट कर रहा है किसी एक डिवाइस से, तो वहाँ पे क्या चीज़ें उसको ऑब्जर्वेशन देखने को मिल रही है उस गोल्ड फॉइल के थ्रू। तो सबसे पहले उसने ये देखा कि most of the alpha particles वो बिल्कुल पार कर गए, जो गोल्ड फॉइल है उसको बिल्कुल उन्होंने चीर के रख दिया, मतलब चीर के मतलब आर पार हो गए उसके। तो उसका मतलब क्या है कि एक एटम में आधी से ज़्यादा, मतलब most of the space is empty, जब भी तो वो आर पार हो गए। तो पहला हमें पॉइंट मिल गया कि एम्प्टी होती है मोस्ट ऑफ द स्पेस। यहाँ वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। दूसरा, कुछ ऐसे पार्टिकल्स थे जो कि डिफ्लेक्ट हो गए, किसी एंगल से डिफ्लेक्ट हो गए, तो ये हमें दूसरी ऑब्जर्वेशन देखने को मिली। क्या हुआ, फ्यू पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स वो डिफ्लेक्ट हो गए, और ये डिफ्लेक्ट का कारण सबसे बड़ा क्या हो सकता है कि वहाँ पे बहुत सारा रिपल्सिव फोर्स हुआ, वो मतलब हमारा एटम के अंदर थोड़ा रिपल्सिव फोर्स हो सकता है, जब भी तो वो डिफ्लेक्ट हो गए। कोई चीज़ किसी से डिफ्लेक्ट होती है मतलब रिपल्सिव फोर्स लग रहा है उसको, जब भी तो वो मार रही है एक दूसरे को, है ना। तो क्या हो सकता है, दूसरा हो सकता है enormous repulsive force shows that positive charge of the atom is not. इसका मतलब कि जो positive charge of the atom है वो सिर्फ और सिर्फ पूरे एटम में पूरा स्प्रेड नहीं है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, जैसा कि यहाँ पे बोला था थॉम्सन ने। तो ऐसा नहीं है, वो किसी एक पॉइंट पे है, पता है आपको वो पॉइंट कौन सा, याद करो, है ना। तो जब भी तो अगर पॉजिटिव पॉजिटिव आपस में टकराएंगे तो रिपल्शन ही तो होगा, जैसे north pole north pole repel each other, पर north and south attract each other, इसका मतलब ये है। तीसरा अगर पॉइंट बात करूं तो वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय न्यूक्लियस, अगर मैं सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियस की पर्टिकुलरली बात करूं तो बहुत छोटा, बहुत छोटी जगह पे, मतलब very small as compare to total volume of atom, उसका जो वॉल्यूम है न्यूक्लियस का बहुत छोटा है ना, पर उसकी जो डेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा है, याद रखना वॉल्यूम तो छोटा है न्यूक्लियस का, पर डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा है ना, ठीक है। सो अब हम बात करने वाले हैं ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड मॉडल की, क्या उसमें कमियां नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे लिखा नहीं हुआ पर डेफिनेटली मैं यहाँ लिखने वाला हूँ स्टेबिलिटी। ये ऐसा टर्म है जो कि आप डायरेक्टली आपके क्वेश्चन में आ सकता है एमसीक्यूज के फॉर्म में, कि ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे स्टेबिलिटी को कि भाई स्टेबिलिटी कैसे है भाई एटम की, है ना, ये नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे इस चीज़ को कि भाई स्टेबिलिटी कैसे, क्योंकि इनके हिसाब से क्या होता है तो स्टेबिलिटी कैसे यहाँ पे हो, क्योंकि इलेक्ट्रॉन अगर अपनी रेडिएट कर रहा है एनर्जी, तो एक मैथमेटिशियन थे उन्होंने बोला था कि हमेशा इलेक्ट्रॉन जब भी अगर कोई चीज़ सर्कुलर मोशन में घूम रही तो एनर्जी रेडिएट करेगी, तो अगर इलेक्ट्रॉन रेडिएट करता जा रहा है करता जा रहा है करता जा रहा है तो नीचे ऑर्बिट्स में गिरता जाएगा और फाइनली वो न्यूट्रॉन से टकरा के सब कुछ एटम का वजूद ही नहीं रहेगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा एटम। तो स्टेबिलिटी कैसे रही फिर एटम की? तो यहाँ पे ये देखो मैं हर चीज़ नहीं बता रहा हूँ इसमें, आई होप कि आपको नाइन टेंथ में हमने पढ़ा रदरफोर्ड मॉडल के बारे में अच्छे से, बट यहाँ पे इतना इसका कोई काम है नहीं, आगे मेन चीज़ काम है ना। अब बात करने वाले हैं एटॉमिक नंबर की, है ना। एटॉमिक नंबर क्या होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और या फिर प्रोटॉन्स को हम एटॉमिक नंबर बोलते हैं, बस इसका सिंबल याद रखना जेड होता है, ठीक है। Number of electrons and protons present in an atom, है ना। या तो आप नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को गिन लो या फिर आप नंबर ऑफ प्रोटॉन्स को गिन लो, आपको पता लग जाएगा कि कितने कि उस, उस एटम का एटॉमिक नंबर क्या है। अगर हम बात करें मास नंबर की, तो तुम क्या करोगे, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को ऐड कर दोगे तो तुम्हें मास नंबर मिल जाएगा, ठीक है। एटॉमिक नंबर क्या होता है, अगर इलेक्ट्रॉन्स को, अगर इलेक्ट्रॉन्स को काउंट कर लोगे या फिर प्रोटॉन्स को काउंट कर लोगे, और मास नंबर में तुम अगर प्रोटॉन्स को न्यूट्रॉन्स के साथ ऐड कर दोगे तो तुम्हें मास नंबर देखने को मिलेगा, है ना। अब क्या होता है देखो, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स काफी लोग कहते हैं कैसे निकालें, ठीक है। सो मान लो यहाँ पे कोई एक एक्स एटम है, इसका ये एटॉमिक नंबर है, इसका एटॉमिक मास है, तो क्या करो ए माइनस जेड कर दो, ठीक है। एटॉमिक नंबर या तुम नीचे लिखोगे एटॉमिक नंबर, और यहाँ तुम ऊपर एटॉमिक मास लिखोगे, ठीक है, एटॉमिक मास। तो तुम क्या करोगे, अगर ए को जेड में से माइनस कर दोगे तो तुम्हें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा फॉर्मूला था, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। तो अगर हम बात करें आइसोटोप्स की, तो ये क्या होता है, आइसोटोप्स क्या है? आइसोटोप्स में क्या होता है, एटॉमिक नंबर दो एलिमेंट्स का सेम रहेगा बट एटॉमिक मास डिफरेंट रहेगा, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल भी दे रखा है मैंने, जैसे isotopes of hydrogen, protium, deuterium and tritium की बात करूँ, देखो एटॉमिक नंबर वन, वन और वन सेम रहा, बट एटॉमिक मास की अगर मैं बात करूँ तो देखो वन, टू एंड थ्री, तो एटॉमिक नंबर सेम है बट एटॉमिक मास डिफरेंट है, इसलिए इसको आइसोटोप बोलेंगे। अगर मैं बात करूं आइसोबार्स की, तो इसमें क्या होगा, उल्टा हो जाएगा। इसमें क्या होगा, एटॉमिक मास सेम हो जाएगा और एटॉमिक नंबर डिफरेंट हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, ठीक है। देखो एटॉमिक मास यहाँ पे सेम हो गया पर एटॉमिक नंबर डिफरेंट हो गया, कार्बन एंड नाइट्रोजन का। तो ये एग्जाम्पल से डायरेक्टली आ सकते हैं पूछ के, ऑप्शन में देखना। अब अगर हम बात करें wave nature of electromagnetic radiation की, तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो यहाँ पे पूरा एक अलग कंसेप्ट आ जाता है। सबसे पहले हमें याद, ये चीज़ याद करनी पड़ेगी, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होती हैं इनको कोई मीडियम नहीं चाहिए होता ट्रैवल करने के लिए, वैक्यूम में भी यहाँ पे प्रोपोगेट कर सकती हैं, ट्रैवल कर सकती हैं। सो अगर हम वेव कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, सबसे पहले हमें वेवलेंथ के बारे में पढ़ना पड़ेगा। वेवलेंथ को हम लैम्डा से डिनोट करते हैं। फिर हम फ्रीक्वेंसी के बारे में पढ़ेंगे, फ्रीक्वेंसी को हम इस, इस टाइप के सिंबल से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पे मैं इसको एस एल भी लिख सकता हूँ। और तीसरा जो होता है वो होता है वेलोसिटी, इसको हम सी से करते हैं, स्पीड ऑफ लाइट। और अगर हम वेव नंबर की बात करें तो इसको ऐसे करके इसके ऊपर एक बार से सेट कर देते हैं, इसको हम बोलते हैं वेव नंबर, ठीक है। अगर आप पूछे कोई वेव नंबर का भाई फॉर्मूला क्या है, वेव नंबर का फॉर्मूला क्या हो, वन अपॉन वेवलेंथ कर दो, वन अपॉन लैम्डा कर दो तो वेव नंबर निकल आएगा। तो डायरेक्टली एमसीक्यूज के फॉर्म में क्वेश्चन आ सकता है कि भाई वेव नंबर का फॉर्मूला क्या है, वन अपॉन लैम्डा, ठीक है, या फिर लैम्डा इनवर्स। अगर बात करूँ relation of V and V lambda, मतलब यहाँ पे ये क्या है, ये है वेव नंबर, ये हमें पता है, और ये क्या है वी, वी है हमारे पास वेलोसिटी इन मीडियम है ना, तो क्या होगा v is equals to C lambda, है ना, सी लैम्डा कह रहा हूँ, सी वन अपॉन लैम्डा, ये, ये वेव नंबर है ना, तो v is equals to C into one upon lambda हो गया इसका फॉर्मूला, ये वाला चीज़, क्योंकि इसकी जगह हम ये चीज़ लिख सकते हैं, मैंने ऊपर बता दिया तुम्हें। तो बस यही थोड़ा एक क्वेश्चन, ये फॉर्मूले हैं तुम्हें याद करने पड़ेंगे डेफिनेटली। ये हमारा वेव नेचर का हो गया। अब बात करते हैं पार्टिकल नेचर की। वेव नेचर के मैंने तुम्हें सब चीज़ बता दी, अब पार्टिकल नेचर की बात करते हैं, ठीक है। प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी, मतलब प्लैंक ने क्वांटम की थ्योरी दी थी, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। इसने क्या बोला था कि जो भी, जैसे मान लो कोई सब्सटेंस है वो एब्जॉर्ब कर रहा है कोई चीज़, तो वो क्या करेगा, वो एमिट लाइट करेगा discontinuously in the form of packets, छोटे छोटे पैकेट्स के फॉर्म में वो लाइट को, अ, रेडिएट करेगा, एमिट करेगा, समझ गए, ठीक है। Emit light discontinuously in the form of small packets, और स्मॉल पैकेट्स को मैं क्या बोलूंगा, उस, उस स्मॉल पैकेट्स को मैं क्वांटम बोलूंगा, ठीक है, क्वांटम, उस स्मॉल पैकेट्स का नाम तुम्हें क्वांटम दिया गया है। एनर्जी ऑफ क्वांटम भाई क्या होती है, इसका डायरेक्टली फॉर्मूला, एनर्जी ऑफ क्वांटम को तुम डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट कर दो फ्रीक्वेंसी के साथ, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी है, ऐसे करके लिखते हैं मुझे, ऐसे करके, ठीक है। तो क्या करोगे, इसको हम, हमने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किया इसके, और क्या होगा, इसको हम कांस्टेंट लगा देंगे ना, प्रोपोर्शनल का साइन हटाने के लिए हमें कांस्टेंट लगाना पड़ता है, वो है हमारा एच। इसका जो वैल्यू है वो हमें याद करनी पड़ती है। तो यहाँ पे एच की वैल्यू जो होती है वो होती है six point six four into ten power minus thirty four. तो ये प्लैंक्स कांस्टेंट होता है, आप इसकी वैल्यू याद कर सकते हो डायरेक्टली। अब बात करते हैं हम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की। ये एक एमर्जेंट बीम लाइट को हमें फोटोग्राफिक, फोटोग्राफिक प्लेट पे हमने इसको हमने डाला, तो हमने क्या चीज़ रिकॉर्ड करी, हमने एक एटॉमिक स्पेक्ट्रम रिकॉर्ड करी हाइड्रोजन के। देखो ये चीज़ जो है ये सब थ्योरी वाली चीज़ है, तो इससे ज़्यादा कोई क्वेश्चन डेफिनेटली नहीं पूछने वाला। वेवलेंथ और wave number of particles lines in the visible region can be expressed by an equation, ठीक है। अब क्या है, जो वेवलेंथ और लाइंस है विजिबल रीजन की, बहुत सारे रीजन से आपको मैं आगे टेबल की फॉर्म में बताऊंगा। तो वो जो लाइन है विजिबल रीजन के अंदर, उसको हमने यहाँ पे एक्सप्रेस किया एक इक्वेशन के थ्रू। अब वो इक्वेशन क्या है देखते हैं, रिडबर्ग्स इक्वेशन जिसे बोले, बहुत सारे क्वेश्चन तुम्हें इससे ही मिलेंगे, ठीक है। वेव नंबर या फिर वन अपॉन लैम्डा को हम इक्वल करेंगे R H one upon N one N one square minus one upon N two square, ठीक है। अब एन वन एन टू भाई क्या खेल है ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं। और आर एच क्या है, आर एच है रिडबर्ग्स कांस्टेंट, और वन अपॉन लैम्डा तुम्हें पता है वेव नंबर, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ ऊपर, ठीक है। रिडबर्ग्स कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू तुम यहाँ डायरेक्टली लर्न कर सकते हो। देखो इस चीज़ चीज़ लर्न करने वाली है, what is N one and N two, सबसे बड़ा सवाल है, लोअर एनर्जी लेवल और हायर एनर्जी लेवल। मान लो देखो एक दो तीन चार पाँच, ये n is equals to one है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। मान लो यहाँ से कोई इलेक्ट्रॉन है और वो फाइव से थ्री पे आया है ना, तो फाइव हो गई हमारी हायर एनर्जी लेवल, मतलब इसको मैं डिनोट करूंगा एन टू से, और फोर और थ्री हो गई मेरी लोअर एनर्जी लेवल, जिसको मैं एन वन से डिनोट करूंगा। तो ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, इसको याद रखना बस, ठीक है। अभी क्वेश्चन के हम, तो ये क्वेश्चन में बहुत यूज होता है, क्या करेगा तुम्हें बोल देगा कि इलेक्ट्रॉन फाइव से थ्री ऑर्बिट में जंप हो गया, तो तुम क्या करोगे, ये एन वन की वैल्यू तुम रखोगे थ्री क्योंकि लोअर एनर्जी लेवल, और एन टू की वैल्यू रखोगे फाइव। रिडबर्ग्स कांस्टेंट की वैल्यू देखो यहाँ पे तुम्हें दे रखी है, इसके यहाँ वैल्यू पुट करोगे, ये तुम्हें दोनों वैल्यू दे रखी है, तुम्हें साफ साफ वेव नंबर का फॉर्मूला निकल आएगा और उससे वेवलेंथ भी निकल आएगी। तो ये पूरा यहाँ पे तुम्हें इक्वेशन के फॉर्म में यहाँ पे याद कर सकते हो इसको। अब जो रिडबर्ग्स कांस्टेंट है उसकी वैल्यू सभी एलिमेंट्स के लिए डेफिनेटली सेम नहीं रहने वाली है, ठीक है। अब देखो हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए वैल्यू है सिर्फ, हाइड्रोजन लाइक मतलब हाइड्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, मात्र एक इलेक्ट्रॉन। तो अगर हीलियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो एक इलेक्ट्रॉन बचा, मतलब हाइड्रोजन जैसा। लिथियम में दो इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो एक इलेक्ट्रॉन बचा, मतलब हाइड्रोजन जैसा। बेरिलियम में तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दो, मतलब बेरिलियम का चार इलेक्ट्रॉनिक नंबर होता है, बेरिलियम का फोर होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो अगर उसमें से तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दोगे, जब भी वन इलेक्ट्रॉन, जब भी वन इलेक्ट्रॉन बचेगा तो सब में अगर वन इलेक्ट्रॉन बच रहा है तो बिल्कुल हाइड्रोजन जैसा हो गया, इसलिए हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज पे ये, ये इक्वेशन वैलिड होगी और रिडबर्ग्स कांस्टेंट की वैल्यू वही रहेगी सेम, ठीक है, ये रही, ठीक है। R is equal to Z square, याद, याद, याद रखना तुम। तो अगर मैं इनकी वैल्यूज की बात करूँ तो इसमें क्या करूँ, तुम जेड, जेड स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दोगे, जेड क्या इनका एटॉमिक नंबर है, ऑलरेडी ऊपर बता चुका हूँ। तो आर एच की जो वैल्यू मैंने ऊपर बताई थी one zero nine six seven seven, उसको अगर तुम इनके एटॉमिक नंबर के स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो तुम्हें उस इक्वेशन की रिडबर्ग्स कांस्टेंट की वैल्यू निकल आएगी। ये ज़्यादा यूज नहीं होगा। अब बात करते हैं maximum number of spectral lines produce. इसका डायरेक्टली एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि कितनी number of maximum spectral lines बन रही है, ये फॉर्मूला याद कर लेना बस, ठीक है। N two minus N one, N two minus N one plus one upon two. N two N one का मतलब वही है जो मैं ऊपर तुम्हें बताया था। एन टू मतलब क्या हो गया, बोलो बोलो एन टू क्या हो गया, हायर एनर्जी लेवल, और एन वन क्या हो गया, लोअर एनर्जी लेवल। बस ये टेबल की बात कर रहा था, इस टेबल की, इसको याद करना है। देखो लाइमन सीरीज जो होती है उसमें एन वन होता है वन और एन टू तुम टू थ्री फाइव ले सकते हो। मतलब मान लो ऐसे एक दो तीन चार पाँच है ना, तो कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर कोई भी और ऊपर ऑर्बिट से वन पे आ रहा है तो मतलब वो लाइमन सीरीज हो गई। कोई भी अगर ऊपर से इलेक्ट्रॉन टू पे आ रहा है हमेशा, जैसे मान लो फोर से टू पे आ गया, थ्री से टू पे आ गया, बट टू पे ही आ रहा है, लोअर एनर्जी लेवल टू ही है, तो मतलब यहाँ पे हो गई बाल्मर सीरीज। ऐसी पास्चन हो गई थ्री पे आ रहा है, बार ब्रैकेट हो गई फोर पे आ रहा है, पीफंड हो गई फाइव पे आ रहा है। तो इसमें क्वेश्चन कैसे आता है, इसमें क्वेश्चन आता है कि लाइमन सीरीज में रीजन क्या, कौन सा रीजन पड़ता है, अल्ट्रावायलेट रीजन, बाल्मर सीरीज में विजिबल रीजन, पास्चन में नियर इंफ्रारेड और ब्रैकेट एंड पीफंड में इंफ्रारेड और फार इंफ्रारेड, ठीक है, याद रखना इनको। बस तुम्हें रीजन याद करना है और तुम्हें पता होना चाहिए कि एन वन की वैल्यू क्या रहती है इन सब में और एन टू की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होती है। तो ये तुम्हें याद करना है इन सभी सीरीज में और तुम्हें वैल्यूज पुट कर देनी है, तुम्हारा आंसर निकल आएगा क्वेश्चन में अगर दे रखा होगा, ठीक है। इसके बाद चलते हैं बोर मॉडल में। बोर ने कहा था कि जितनी भी इलेक्ट्रॉन्स है वो एक फिक्स्ड ऑर्बिट्स और शेल्स में यहाँ पे रिवॉल्व कर रहे हैं हमारे न्यूक्लियस के आसपास, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वही इलेक्ट्रॉन जो रिवॉल्व करेंगे वो सिर्फ स्टेशनरी ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करेंगे जिनका एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो equal to integral multiple of h by two pi होगा, मतलब N h by two pi. Angular momentum का फॉर्मूला मैंने तुम्हें पहले बताया था एम वी आर होता है, तो इसको तुम इक्वल कर दोगे N h by two pi के। तो यहाँ से भी एक तुम्हारे क्वेश्चन बन के आ सकता है, तो इसको तुम याद रखना, एम वी आर की वैल्यू दे रखी होगी, यहाँ पे एन की वैल्यू पूछ सकता है, कुछ ही की भी पूछ सकता है, बस ये फॉर्मूला याद रखना, ठीक है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी कोई एलिमेंट हायर स्टेट से नीचे वाली स्टेट में आएगा तो हमेशा वो एनर्जी रिलीज करेगा, ठीक है, एनर्जी इज रिलीज्ड। तो याद रखना अगर एलिमेंट फिफ्थ ऑर्बिट में वो थर्ड ऑर्बिट में आ रहा है तो एनर्जी रिलीज करेगा, अगर उल्टा हो रहा है वो थर्ड से फिफ्थ में जा रहा है तो वो एनर्जी लेगा, ठीक है, तो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा अगर उल्टा हो रहा है, ठीक है। अब एब्जॉर्ब करी एनर्जी और जो रिलीज करी उसका अगर तुम डिफरेंस कर दोगे, ठीक है, equal to difference of energy, तो क्या होगा, वो एक, एक क्वांटा के इक्वल आ जाएगा। तो मतलब देखो ई वन ई टू को हमने ई वन से माइनस कर दिया तो एच न्यू क्या आ गया, एच न्यू क्या है, यहाँ पे एनर्जी का एक क्वांटा बोलते हैं इसे, ठीक है। अब न्यू, न्यू मतलब फ्रीक्वेंसी है ये, ठीक है, इसको हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ये रखा, और फिर इसके हम, इसके हम जगह क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का एक इक्वेशन होता है छोटा सा, इसको याद रखना, C upon lambda, frequency is equal to C upon lambda. इसलिए कब, कई बार तुमने ये फॉर्मूला सुना होगा एच सी बाय लैम्डा, उसमें क्या करते हैं फ्रीक्वेंसी की जगह सी अपॉन लैम्डा लिख देते हैं तो ये फॉर्मूला बन जाता है। तो याद रखना, बाकी इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है। ऊपर वाले फॉर्मूले को अगर तुम उल्टे सीधे से लिखना चाहो, अपनी तरीके से कुछ करना चाहो, टू स्टेशनरी और भी स्टेट्स की बात करो, अगर तुम्हें चाहिए कोई क्या ट्रांजिशन आ रहा है तो इसका भी यहाँ पे एक फॉर्मूला निकल आता है। मेन जो फॉर्मूला है वो जिससे क्वेश्चन आते हैं वो ऊपर वाला है, E is equals to S C upon lambda, ठीक है, वो याद रखना बस, ठीक है। अगर हम इस वाले, इस वाले हम एक्सप्रेशन को बोले तो इस एक्सप्रेशन को बोलते हैं बोर्स फ्रीक्वेंसी, तो ये वाला जो एक्सप्रेशन है, ठीक है, तो इसको हम याद रख सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत है नहीं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रेडियस, एनर्जी, वेलोसिटी, इन सबसे क्वेश्चन आता है, तो इसको डायरेक्टली फॉर्मूला याद करने इन क्वेश्चन, इस, इन, इन फॉर्मूले से तो डेफिनेटली हर बार हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा। रेडियस से आ सकता है, तो क्या करोगे, रेडियस ऑफ ऑर्बिट तुमसे पूछेगा, तो तुम्हें ये फॉर्मूला याद करना है। इसको याद रखना कि एंगस्ट्रॉन्ग में यूनिट है इसकी, याद रखना वन एंगस्ट्रॉन्ग होता है is equal to ten to power minus ten metre.
बस ये याद रखना, ठीक है। अब तुम क्या करोगे, zero point five two nine into N square upon Z, ठीक है। अब तुमसे काफी पूछ सकता है आर के प्रोपोर्शनैलिटी क्या है, याद रखना आर है प्रोपोर्शनल एन स्क्वायर के, आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वन अपॉन जेड के, एटॉमिक नंबर के। तो ये क्वेश्चन, ये फॉर्मूला हमेशा पूछेगा, तुमसे पूछ सकता है रेडियस का रेशियो बताओ, तो तु-, तुम्हें क्या होगा, तुम्हें एन दे देगा, तुम्हें जेड दे देगा, तो तुम्हें एक दूसरे को डिवाइड करना है बस, तुम्हें निकल आएगा। सिमिलरली यहाँ पे एनर्जी का भी दे रखा है, देखो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का हमेशा आता है, क्या होता है ये एमसीक्यू में आ सकता है, one electron volt is equals to one point six into ten to the power minus nineteen joule. Joule is the unit, याद रखना इस चीज़ को, है ना। कुछ यहाँ पे तुम्हारे काम की भंडार की बातें रखी हैं, थ्योरी वाली, ये सब थ्योरी है, इस पे ज़्यादा तुम ध्यान एक बार, एक बार डेफिनेटली रीड करना कि हम नेगेटिव साइन क्यों लेते हैं, ठीक है। नेगेटिव साइन लेते हैं इसका रीज़न तुम्हें पढ़ना पड़ेगा, यहाँ से पढ़ना, खुद पढ़ना, खुद समझना। ये Notes हैं वेबसाइट पे हमारी डले हुए हैं, W W W dot E N G word dot in जाके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ठीक है, मैंने तुम्हें बता दी रेडियस के बारे में। अब मैं इसका एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, एनर्जी का है Z square upon N square, ठीक है। अब देखो याद ये पूछ सकते हैं कि एनर्जी का यहाँ पे क्या, अ, proportionality, energy is directly proportional to Z square upon N square, जबकि वेलोसिटी जो, जबकि रेडियस जो थी वो एन स्क्वायर के, अ, प्रोपोर्शनल थी, याद रखना, उल्टा है यहाँ पे। तो ये तुम्हें प्रोपोर्शनलिटी चीज़ याद रखनी पड़ेगी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और एनर्जी का ये देखो ये एक और फॉर्मूला बड़ा सा आ गया, ठीक है, Z, Z square into R, ये देखो वही वाला फॉर्मूला हो गया, तो ऊपर वाला जो पढ़ा था हमने, है ना, उसका थोड़ा मॉडिफाइड वर्जन। इसमें क्या हो रहा है, जेड स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर रहे हो तुम एनर्जी के लिए, बस और कुछ नहीं कर रहे। बाकी यहाँ पे आर स्क्वायर और ये तो ऊपर वाला सेम है, N one square N two square, N one N two वही है जो ऊपर बताया था, याद रखना इस चीज़ को। और दूसरा काफ़ी लोग पूछते हैं कि इसकी प्रोपोर्शनैलिटी यहाँ ये जो चीज़ रखी है ना, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, पर काफ़ी लोग इसको याद नहीं करते हैं चीज़ को, है ना, इस वाली चीज़ को, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भी नहीं, बट कभी कभार डायरेक्टली रिलेशन पूछ सकता है। अभी तक तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आया है, ज़्यादातर इन वाले फॉर्मुलेज या फिर बात करूँ मैं इस वाले फॉर्मुलेज या फिर मैं बात करूँ इस वाले फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला, इनसे क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो आप ये याद कर सकते हो, बाकी इसमें कुछ है नहीं। अब de Broglie by wave theory, de Broglie wave theory मतलब वेव थ्योरी यहाँ पे बोल रहा है तो मतलब ये क्या समझता था, ये सब समझता था जितनी भी चीज़ें वो वेव है, ऑल मूविंग पार्टिकल्स हैं वो वेव पार्टिकल्स हैं, सब चीज़ वेव है, ऐसा कैसे हो सकता है, ये इसने ऐसा सोच सकता था, है ना, ये सोचता था ऐसा। तो क्या होता था कि तो इसने क्या करी, अपनी डी ब्रोगली इक्वेशन दे दी, जिसने जो तुमने सुना होगा de Broglie wavelength, de Broglie wavelength, de Broglie wavelength, lambda is equals to H upon M V. What is M V? M V, M V is momentum, पता है ना, mass into velocity is momentum, तो यार एच बाई पी लिख सकते हो, ये सेम चीज़ यहाँ लिखी हुई है, तो तुम इसे याद भी कर सकते हो। देखो आधी सादा चीज़ चैप्टर में याद करने की है, बहुत इंपॉर्टेंट। पूछता है कि डी ब्रोगली वेवलेंथ को काइनेटिक एनर्जी से कैसे रिलेट करोगे, इस फॉर्मूले से रिलेट करोगे। डी ब्रोगली वेवलेंथ को पोटेंशियल से कैसे रिलेट करोगे, इस फॉर्मूले से रिलेट करोगे। तो ये रहा पोटेंशियल, ये रही काइनेटिक एनर्जी, इन दोनों फॉर्मूले को रटे होने चाहिए, रेडियस का, एनर्जी का, वेलोसिटी का और डी ब्रोगली वेवलेंथ के जितने भी फॉर्मूले हैं वो रटे होने चाहिए ऑन टिप्स। सेम इसने यही कहा था कि भाई स्टेशनरी वेव्स के फॉर्म में यहाँ पे जो न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं वो स्टेशनरी वेव्स ऑर्बिट्स के ऑर्बिट्स में घूम रहे हैं, जो जो जिनके पास स्टेशनरी वेव्स हैं, ठीक है। दूसरी बात इसने क्या किया था, इसने एक और चीज़ बताई थी कि जो ऑर्बिट्स है उनकी सरकमफ्रेंस क्या है, two pi R is equal to N lambda. तो देखो यार इसमें कुछ समझाने का नहीं है, इसमें क्या है कि उसने सरकमफ्रेंस को क्या किस इक्वेशन से रिलेट किया था, two pi R is equal to N lambda.
समझ रहे हो? सब चीज़ समझने की, इसमें सब चीज़ रटने की भी मैं बता रहा हूँ, ये तुम्हें लर्न करना है सब। इस चैप्टर में आधे से ज़्यादा चीज़ थ्योरी की है और आधे से ज़्यादा चीज़ रटने की है। रट लोगे तो न्यूमेरिकल्स ऐसे निकल जाएंगे, थ्योरी पढ़ लोगे तो थ्योरी के क्वेश्चन भी ऐसे निकल जाएंगे। तो बहुत आसान क्वेश्चन, बहुत आसान चैप्टर मैं मानता हूँ इस चैप्टर को, ठीक है। आर की वैल्यूज यहाँ पे एन वन से लेकर टू से लेकर यहाँ पे कब तक भी इन्फिनिटी तक हो सकती है, कोई दिक्कत है नहीं। हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल ने कहा था कि पोजीशन और वेलोसिटी या फिर मैं बात करूं मोमेंटम को हम एक साथ कभी भी कैलकुलेट नहीं कर सकते, it is impossible to calculate simultaneously. क्या the exact position and exact momentum of an electron की बात कर रहे हैं, तो इसने कहा था Heisen, Heisenberg's principle, answer uncertainty principle. हर चीज अनसर्टेन है, बिल्कुल एग्जैक्ट कैलकुलेट नहीं कर सकते आप। तो क्या है, पोजीशन और मोमेंटम को मल्टीप्लाई करो, ये ग्रेटर या इक्वल होगा एच बाई फोर पाई से, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। इसको कैसे याद कर सकते हो, याद रखो कि मोमेंटम और पोजीशन को हम कैलकुलेट नहीं कर सकते, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे, इसको equal to greater and equal to हम इक्वल कर देंगे एच बाई फोर पाई के। मोमेंटम को क्या लिख सकते हो, मास इंटू वेलोसिटी। अब क्या करोगे, इस मास को तुम नीचे पहुंचा दोगे यहाँ पे, ये नीचे पहुंच गए यहाँ पे, तो ये नीचे पहुंच गए यहाँ पे, तो यही तुम फॉर्मूले को इधर से उधर इधर से उधर करते रहोगे तो इस चैप्टर के तुम्हें हजारों फॉर्मूले मिल जाएंगे, ठीक है। एक फॉर्मूला याद करो, उसी में एडिशन करते रहो, ठीक है। डेल्टा एक्स क्या है, पोजीशन में अनसर्टेनिटी। डेल्टा पी क्या है, बता तो दिया, मोमेंटम में अनसर्टेनिटी। डेल्टा वी क्या है, वेलोसिटी में अनसर्टेनिटी। एम क्या है, मास है। एच क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट। वैल्यू बताओ क्या है, बताई थी ऊपर, सिक्स पॉइंट सिक्स पर six point six into ten power minus thirty four, याद रखना। अगर मैं बात करूं shapes of the atomic orbitals की, थोड़ा एक थोड़ा वीक पोर्शन है इस चैप्टर का, बट डेफिनेटली आप लर्न कर सकते हो। देखो क्या होता है ऑर्बिटल, क्या होता है, देखो किसी भी एटम, किसी भी एटम के न्यूक्लियस के अराउंड स्पेस, ऐसी स्पेस जहां पे इलेक्ट्रॉन का पाया जाना सबसे ज्यादा, यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेफिनेटली पाया जाएगा, उसको हम बोलेंगे ऑर्बिटल, ठीक है। अब एस ऑर्बिटल क्या होता है, एन एस से स्टार्ट होता है, तुमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डेफिनेटली सीख ली होगी ना, सीखी नहीं सीखी, अगले चैप्टर में और अच्छे सीख लोगे पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में, है ना। एन एस, एन एस क्या होता है, एन एस ऑर्बिटल में मान लो N minus one nodes are present, तो क्वेश्चन आ सकता है कि एन एस ऑर्बिटल में कितनी नोड्स होंगी, तो N minus one nodes. N की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, two three four, two three four five कुछ भी दे सकते हो। तो पूछ सकता है अगर एन की वैल्यू यहाँ पे पूछ सकता है, अगर एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री दे रखी है तो नंबर ऑफ नोड्स क्या होगी, तो थ्री माइनस वन करोगे तो नंबर ऑफ नोड्स आएंगे टू। तो बस देखा सारे फॉर्मूले, फॉर्मूले बेस्ड चैप्टर है पूरा ये। Shape of the S orbital पूछता है, स्फेरिकल होता है, spherical. Size of the S orbital पूछता है, फोर एस सबसे बड़ा होगा, थ्री एस उसके बाद, टू एस उसके बाद, वन एस उसके बाद। याद रखना वन एस आता है, फिर टू एस आता है, फिर थ्री एस आता है। ये मतलब डायरेक्टली नहीं आते, पहले क्या होता है one S, two S, two P, three S, three P, फिर आएगा फोर एस, फिर आएगा, फिर आएगा थ्री डी। तो ये ऐसी पूरी, अ, वो होती है, तो मैं अगले चैप्टर में डेफिनेटली मैं बताऊंगा, बट ये तुम डायरेक्टली अभी यहाँ याद कर सकते हो। एस ऑर्बिटल की बात हो गई, अब बात करते हैं पी ऑर्बिटल की। पी ऑर्बिटल की देखो, पी ऑर्बिटल में तीन ऑर्बिटल्स होते हैं, P X, P Y, P Z, तीनों अलग अलग डायरेक्शन, मतलब ये एक्सिस है, P X, P Y, P Z. इसकी शेप क्या होती है, इसकी होती है dumbbell shape, L is equals to one की वैल्यू होती है। आगे तुम्हें, अ, क्वांटम नंबर्स में भी डेफिनेटली बता रहा हूँ मैं। देखो ये जो है सिर्फ दिखावे का है, एक बार देख लो, लर्न भी नहीं कहूँगा, एक बार देख लो बस।
आएगा नहीं पर देख सकते हो, ठीक है। अब सिमिलरली यहाँ पे भी सेम चीज़ रखा है, फोर पी बड़ा होगा फिर थ्री पी, जब भी तो मैं देखो मैं लिख नहीं रहा, one S two S two P three S three P, तो देखो पहले टू पी आ रहा है फिर थ्री पी आ रहा है, तो थ्री पी जो होगा वो टू पी से बड़ा होगा, थ्री पी है टू पी से बड़ा, तो ये पूरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है। तो मैं अगर तुम्हें अभी पता होगा तो डेफिनेटली अच्छा है, पर मैं अगले चैप्टर में इसको तुम्हें और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। डी ऑर्बिटल की बात करते हैं तो इसमें यार इतने सारे होते हैं, D X Y D Y Z D Z X D X square minus Y square D Z square, ठीक है। फिर से वही बात है, इसको लर्न करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। डी ऑर्बिटल की शेप की बात करूं तो डबल डम्बल शेप देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हमने पी ऑर्बिटल की बात करी तो डम्बल शेप, एस ऑर्बिटल की बात करें तो स्फेरिकल, पी ऑर्बिटल की डी ऑर्बिटल की बात करें तो डबल डम्बल शेप, याद रखना। अब क्या होता है, D X Y D Y Z D Z X जो ऑर्बिटल्स होते हैं ये ओरिएंटेड होते हैं बिटवीन द ये एक्सिस, जो दो एक्सिस है इनके बीच में ओरिएंट होंगे ये दोनों, है ना। इसका जो डायग्राम है सिमिलरली मैंने यहाँ पे ऊपर तुम्हें दे रखा हुआ है, इसका जो डायग्राम है तुम्हें मैंने ऊपर दे रखा है, इसको तुम देख सकते हो डेफिनेटली। सो ये वाला जो यहाँ पे टेबल है इसके बारे में हम अभी क्वांटम नंबर्स के बाद डिस्कस करेंगे, अगर आपको देखना हो तो आप देख सकते हो, बट मैं अभी इसके बाद इसके बाद इस टेबल पे आऊँगा, पहले क्वांटम नंबर डिस्कस कर लेते हैं, है ना। देखो पहला क्वांटम नंबर होता है वो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है, जिसको हम एन से डिनोट करते हैं, एन, एन फॉर निकलोडियन, है ना। तो एन से, एन से डिनोट करते हैं। तो क्या होता है, ये पूछ सकता है कि एन क्या रिप्रेजेंट करता है, ये size and energy of the shell जिसमें इलेक्ट्रॉन रहता है उसका साइज बताएगा, उसकी एनर्जी बताएगा, तो एन बताएगा। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, मान लो प्रिंसिपल है तुम्हारे स्कूल का, तो वो क्या बताएगा, साइज बताएगा कि उसके स्कूल का कितना साइज है, एनर्जी बताएगा कितना जोश है बच्चों में, है ना। देखो greater the value of N is the energy of the shell, ठीक है। जितनी ज़्यादा एन की वैल्यू बढ़ती जाएगी एनर्जी भी बढ़ती जाएगी। देखो n is equal to one पे energy E one, n is equal to two पे energy E two, n is equal to three पे energy E three, n is equal to four पे एनर्जी ई फोर। तो ई फोर की सबसे ज़्यादा एनर्जी होगी क्योंकि एन, एन सबसे ज़्यादा है, one two three four, one two three four में सबसे ज़्यादा क्या है, फोर है। तो सिमिलरली फोर की एनर्जी, जो एनर्जी लेवल फोर वाला होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है। दूसरा, अगर कोई पूछे number of electrons particular shell में, तो उसका फॉर्मूला है टू एन स्क्वायर। तो एन की वैल्यू तुम्हें दे रखी होगी, उसको टू, उसका स्क्वायर करो, टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो तुम्हें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का फॉर्मूला निकल आएगा। कोई पूछे नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स क्या है किसी भी एक ऑर्बिट में, एन स्क्वायर कर दो। अगर कोई पूछे नंबर ऑफ सबशेल क्या है, तो वो सिमिलरली एन हो जाएगा, समझ रहे हो, बहुत आसान है। और एक और बात समझ, समझो, देखो अब एन वैसे होता क्या है तुम्हें पता कैसे चलेगा। देखो फोर एस लिखा है, इसमें एन क्या है, एन ये है भाई, N is equal to four हो गया। वन एस लिखा है, N is equal to one हो गया। टू एस लिखा है, N is equal to two हो गया, समझ रहे हो। आगे वाले जो होते हैं उसको हम एन की वैल्यू बोलते हैं। तो मान लो टोटल नंबर ऑफ शेल मान लो वन एस हुआ, वन एस है इसमें सिर्फ ऑर्बिटल है ना, वन एस की बात करूं तो इसमें क्या होगा, one, N is equal to one होगा, तो हमारा नंबर ऑफ सबशेल क्या हो गए, वन हो गए। अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स की तो एन का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर कर दोगे तो ये भी वन हो गए, है ना। तो ऐसे कर सकते हो तुम्हें, पहले तुम्हें एन की वैल्यू पता होनी चाहिए और फिर बाकी ये सारे फॉर्मुलेस पता होने चाहिए। उससे पहले तुम्हें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पता होनी चाहिए। तुम्हें अगर नहीं पता तो तुम देख सकते हो अपनी बुक्स में, वरना मैं अगले चैप्टर में इसको एक्सप्लेन अच्छे से कर दूंगा। दूसरे की बात करें तो एजीमुथल क्वांटम नंबर, इसको हम एल से डिनोट करते हैं। ये तुम्हें शेप बताएगा सबशेल की और ऑर्बिटल की, ठीक है। अब क्या होता है, एल की वैल्यूज कैसे होती है, zero to N minus one, zero to N minus one.
ठीक है। देखो यहाँ पे n is same then the order of energy, अगर n की वैल्यू सेम रही तो ऑर्डर ऑफ एनर्जी कुछ ऐसे रहेगी। एस पी डी एफ पे ऑर्बिटल्स होते हैं, देखो याद कर सकते हो तुम, रुक जाओ, S P D F, L, L की वैल्यू क्या होगी, एस पे एल की वैल्यू जीरो होती है, पी पे वन होती है, डी पे टू होती है और एफ पे थ्री होती है। ये याद कर लो बस, ठीक है, लर्न इट, याद कर लो। एल की वैल्यू एस पे जीरो, पी पे वन, डी पे टू, एफ पे थ्री, याद कर लोगे, इससे काम बन जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे तुम्हें ये और एक और ऑर्डर दे रखा है, वन एस, वन एस टू है, ऊपर तो मैं बता चुका हूँ ना। और देखो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम ये फॉर्मूला है, इसे लर्न करना है। जो चीज़ डायरेक्टली लर्न करनी है मैं दे रखी है, इसमें कोई आ, मैं समझाने वाली बात नहीं है। देखो एक और फॉर्मूला दे रखा है, number of electron particular in subshell. जैसे मैंने एन वाले प्रिंसिपल क्वांटम में बहुत सारे फॉर्मूले बताए थे, सिमिलरली एजिमुथल में भी यहाँ पे फॉर्मूलेज हैं। तुमसे कोई पूछे कि इलेक्ट्रॉन बताओ पर्टिकुलर सबशेल में, उसका फॉर्मूला है टू, टू एल प्लस वन। तो पहले एल की वैल्यू पता होनी चाहिए, फिर फॉर्मूला लगा दो, चुटकी में आंसर निकल आएगा। तीसरे की बात करते हैं मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, इसको हम एम से डिनोट करते हैं। Minus L two plus L, सब इंटर रिलेटेड है, देख रहे हो, सब इंटर रिलेटेड है। अगर तुम्हें एन पता होगा तो तुम एल निकाल सकते हो, अगर एल पता होगा तो एम निकाल सकते हो, क्योंकि एम की वैल्यू माइनस एल से प्लस एल तक यहाँ पे वेरी करती है। मान लो एल की वैल्यू थ्री आई है, है ना, तो क्या होगी एम की वैल्यू माइनस थ्री से प्लस थ्री, टू आई है तो माइनस टू से प्लस टू, ऐसे हो सकता है, ठीक है। तो बस ये तुम्हें बस एक बार पढ़ना है, डेफिनेटली तुम्हें समझ में आएगा। लास्ट अगर बात करूँ स्पिन क्वांटम नंबर, ये देखो या तो प्लस हाफ हो सकता है या फिर माइनस हाफ हो सकता है, इसमें तुम्हें ज़्यादा ध्यान देना नहीं है। ये क्या होगा, डायरेक्शन बताता है तुम्हें इलेक्ट्रॉन स्पिन की, इलेक्ट्रॉन स्पिन की डायरेक्शन बताएगा तुम्हें, है ना। देखो या तो plus minus one by two हो सकता है, ठीक है। स्पिन एंगुलर मोमेंटम का डायरेक्टली फॉर्मूला होता है ये रहा, under root S S plus one dot, मतलब मल्टीप्लाई हो गया एच अपॉन टू पाई, या फिर तुम इसको इससे भी डिनोट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे एक फॉर्मूला हो जाता है ये वाला। अगर कोई पूछता है टोटल स्पिन क्या है तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को प्लस या plus minus one by half से मल्टीप्लाई करो। देखो ये जितनी फॉर्मुलेज हैं ये सब लर्न करने वाले फॉर्मुलेज हैं, सिर्फ लर्न कर लो। Notes तुम्हें अवेलेबल है, वेबसाइट पर जाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, लर्न करो, क्वेश्चन ऐसे निकलेगा। एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल्स यहाँ पे दे रखी है, इसको भी तुम डायरेक्ट, तो ये सब लर्न करने वाला है कि वन एस से बड़ा टू एस, फिर टू एस और टू पी सेम हो गया, फिर three S three P three D same हो गया, four S four P four D same हो गया, फोर एफ सेम हो गया। तो ये सब तुम्हें लर्न करना है, ये बहुत जनरल चीज है। तो ये जो दे रखा है तुम डायरेक्ट लर्न कर सकते हो। देखो टू टू वाला सब सेम हो गया, ठीक है, टू टू वाला सेम हो गया, थ्री थ्री वाला सेम हो गया, फोर फोर वाला सेम हो गया, ऐसे फाइव फाइव वाला सेम हो गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात ऑफ बो रूल, ठीक है। इससे पहले हम जल्दी से वो टेबल समझ लेते हैं एक बार जो ऊपर रह गई थी, ये रही, कहाँ गई कहाँ गई कहाँ गई, देखो ठीक है, सेम दे रखा है। नंबर ऑफ नोडल प्लेन्स बोलोगे तो एल के इक्वल हो गया, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स बोलोगे तो N minus L minus one. अब तुम्हें पता है एल क्या होता है, एन भी पता है तुम्हें क्या होता है, N is principal, L is azimuthal. Total number of nodes बोलोगे तो N minus one, that is sum of angular nodes plus radial nodes. तो ये जो फॉर्मुलेज हैं ये तुम्हें लर्न करने हैं। लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का जो मेन मेन प्रिंसिपल्स होते हैं, ऑफ वो प्रिंसिपल क्या कहता है, जो इलेक्ट्रॉन्स फिल हो रहे हैं वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में एनर्जी सबशेल में फिल होंगे। कोई भी जैसे कोई लोअर एनर्जी वाला है तो तुम्हें पहले हायर वाले पे नहीं, पहले लोअर वाले पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में तुम्हें फिल करना है एनर्जी लेवल्स को, ठीक है। पहले जो the subshell विद मिनिमम एनर्जी, सबसे जिसमें सबसे कम एनर्जी होगी वो सबसे पहले भरा जाएगा, उसके बाद वो वाला जो मैक्सिमम एनर्जी वाला है, ठीक है, समझ गए। अगर वो भर गया तो तुम अगले एनर्जी लेवल पे चले जाओ, पर तुम्हें पहले सबसे कम वाले एनर्जी लेवल पे भरना है। तो डायरेक्टली डेफिनेशन से क्वेश्चन आता है कि ये डेफिनेशन किसकी है, ये डेफिनेशन है ऑफबाउ प्रिंसिपल की। कोई बोले N plus L L, N plus L rule क्या होता है, ये क्या कहता है कि subshell with N plus L lowest, जिसका सबसे लोएस्ट एन प्लस एल का सम हुआ तो वो क्या होगा, वो सबसे पहले भरा जाएगा। दूसरी बात, N plus L, N is principal, L is azimuthal quantum number. अगर इन दोनों का सम किसी में, अ, किसी में कम हुआ तो सबसे पहले वो वाला यहाँ पे एनर्जी सबशेल भरा जाएगा, उसके बाद दूसरा भरा जाएगा। तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट करते हैं। अगर पूछा, अगर बोला गया है कि अगर एन प्लस एल की वैल्यू भी सेम रही दोनों में, हमने पहले ही देख लिया एन प्लस एल अगर जिसका कम रहा पहले उस पर भरोगे, जिसका ज़्यादा रहा उसके बाद में, पर अगर एन प्लस एल दोनों का सेम रहा फिर तो जिसकी एन की वैल्यू कम रहेगी उसको पहले भरा जाएगा, समझ गए, लोएस्ट एन की वैल्यू उसको पहले भरा जाएगा, समझ गए। ध्यान से मेरी बात सुनो, कम स्पीड पे देख लो तो अच्छे समझ में आएगा। पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल देखो, ये कहता है कि 1925 में पॉली ने बताया कि दो इलेक्ट्रॉन को हम एक सबशेल में कैसे भरेंगे। देखो ऐसे भरा जाता है, समझ गए ना, ऐसे भरोगे ना ऐसे भरोगे। मान लो कोई ऑर्बिटल है, इसको एक इलेक्ट्रॉन भरा और जब दूसरा इलेक्ट्रॉन लगाओगे तो ऐसे भरोगे, ठीक है, ऐसे नहीं भर सकते, ऐसे भरोगे, उल्टा, हमेशा उल्टा भरोगे, याद रखना, उल्टा उल्टा ऐसे ऐसे रहता है हमेशा, ठीक है, याद रखना इस चीज को, ठीक है। और एक ऑर्बिटल मैक्सिमम सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन, देखो मैंने एक ऑर्बिटल में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन डाल सकते हो, उससे ज्यादा नहीं डाल सकते हो, ये बोलता है पॉलीज एक्सक्लूजन रूल। और लास्ट, लास्ट रूल बात करूं हुंड्स रूल की, तो ये क्या कहता है कि भाई मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी का, इसको मैं बहुत सिंपल वे में तुम्हें समझाता हूं। देखो क्या होगा, अगर ऐसे कोई डी ऑर्बिटल है, मान लो डी ऑर्बिटल में फाइव होते हैं, देखो ये और नई बात तुम्हें पता लग जाएगी। देखो एस ऑर्बिटल में सिर्फ एक होता है, पी ऑर्बिटल में यहाँ पे तीन होते हैं और डी ऑर्बिटल में यहाँ पांच होते हैं, तो एक तीन पाँच। सिमिलरली यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एफ ऑर्बिटल की तो उसमें सात होते हैं, तो याद रखना इस चीज़ को, ठीक है। अब देखो क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन भरा, दो इलेक्ट्रॉन भरा, तीन इलेक्ट्रॉन भरा, चार इलेक्ट्रॉन भरा, पांच इलेक्ट्रॉन भरा। अगर पांच से ज्यादा हुए जब इस पे आओगे, मान लो ऐसा नहीं कर सकते कि देखो तुमने कहा एक दो तीन चार पाँच, ऐसा नहीं करोगे, उल्टा करोगे, पहले सारे भर लोगे एक बार, एक दो तीन चार पाँच, और फिर अगला यहाँ भरोगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तुम्हें अब तक पता चले, बहुत नॉर्मल सी बात है। अगर एक्सेप्शंस की बात करूँ डेफिनेटली तुम इसको पढ़ोगे, एक्सेप्शन डायरेक्टली स्टेबिलिटी, वही वही बात, स्टेबिलिटी की पूरी बात करी गई है इसमें कि जो एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो कभी कभी यहाँ पे ऑफबाउ प्रिंसिपल को यहाँ पे नहीं कर पाती फॉलो, तो ये एक एक्सेप्शन रहा। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो देखो यार वही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस चैप्टर में तुम्हें यहाँ से समझ में आएगी, बट अगले चैप्टर में से मैं और अच्छे से एक्सप्लेन तुम्हें और अच्छे से कर पाऊंगा, क्योंकि वो पूरा चैप्टर ही पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, पूरी पीरियोडिक टेबल में, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डेफिनेटली आएगी उसमें, है ना, तो उसको हम अच्छे से अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। स्टेबिलिटी की लास्ट टॉपिक है यहाँ पे कि स्टेबिलिटी हाफ फील्ड और फुल्ली फील्ड ज्यादा स्टेबल होंगे, ठीक है, मतलब आधे। मैंने बोला ना तुमसे कि डी में कितने होते हैं, टोटल दस होते हैं, वैसे मतलब पांच होते हैं, पर तुम इलेक्ट्रॉन दस तक भर सकते हो, मतलब थ्री डी फाइव हो सकता है, थ्री डी टेन तक जा सकता है, फाइव से टेन तक।
तो देखो फाइव है हाफ फिल्ड, टेन है फुल फिल्ड, तो फाइव एंड टेन दोनों ज़्यादा स्टेबल रहेंगे टू थ्री से कंपेयर करूं, पर फुल्ली फिल्ड ज़्यादा स्टेबल रहता है हाफ फिल्ड से, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी तुम्हें। दूसरा अगर एक्सचेंज एनर्जी की बात करूं, एक्सचेंज एनर्जी का भी सिमिलर कंसेप्ट है, half filled and fully filled में ज़्यादा एक्सचेंज एनर्जी रहेगी, मैक्सिमम रहेगी, क्योंकि इसमें वो ज़्यादा स्टेबल है, जो ज़्यादा स्टेबल रहेगा उसका एक्सचेंज एनर्जी ज़्यादा रहेगी, है ना, तो नॉर्मल सी बात है। सो गाइज ये चैप्टर हमने खत्म कर लिया बहुत जल्दी। आई होप कि आपको चैप्टर समझ में आया होगा यार। मैंने पूरी कोशिश करी इस चैप्टर को जल्दी से जल्दी खत्म करने की, क्योंकि ये चैप्टर बड़ा था। अगर आपको लग रहा है मैं बहुत ज़्यादा तेज़ बोला हूँ इस चैप्टर में, तो आप इसकी यूट्यूब से स्पीड में ऑलरेडी बहुत सारी सीरीज में बता चुका हूँ। जल्दी रिवीजन का मतलब मैं कोशिश करता हूँ जल्दी कराने की। आई होप कि आपको समझ में आएगा, स्पीड कम कर लेना अगर नहीं समझ में आया, और E N G word dot in से आप पी डी एफ डाउनलोड कर लेना इसकी। With that said guys, thank you for watching this video. अब तक के लिए stay blessed guys, good bye, bye bye, और like share comment subscribe, subscribe कर देना यार, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, बहुत मेहनत लगती है इन सबको बनाने में। With that said thank you for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर फॉलो कर लो। जब तक के लिए stay blessed, good bye, bye bye.